StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार, आप देख रहे हैं StudyIQ और मैं हूं वरुण जौहरी। उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, ठीक होंगे। आज आपको एक ऐसी कहानी सुनाने वाले हैं जो आपने शायद इसके बारे में सुना होगा, लेकिन ये आज तक एक रहस्य बना हुआ है। Bollywood के अंदर आपने सुशांत सिंह राजपूत का केस, जो उनकी डेथ हुई, उसके बारे में आप जानते हैं, लेकिन आज ये जो कहानी है ये सुशांत सिंह राजपूत से भी पहले Bollywood का जो एक सबसे हाई प्रोफाइल डेथ केस था, जो आज तक मिस्ट्री बना हुआ है, जो आज तक रहस्य बना हुआ है, किसी को नहीं पता कि क्या हुआ था असल में। ये वो केस था जिसके बाद कई सारे सवाल उठे, Bollywood के ऊपर उठे, Bollywood के underworld के साथ जो रिलेशन है उनके ऊपर सवाल उठे, और एक सस्पेंस बन गया पूरी इंडस्ट्री के अंदर इस डेथ के बाद, इस मौत के बाद। ये मौत थी 19 साल की divya bharti की, एक बहुत ही तेजी से उभरती हुई एक्ट्रेस Bollywood की। मैं 16 साल की उम्र में फिल्मों में डेब्यू किया, 18 साल की उम्र में चुपचाप शादी की, और उसके बाद अगले ही साल 19 साल की उम्र में, एक साल बाद ही रहस्यमय तरीके से divya bharti की मौत हो जाती है। बताया यह गया था कि मुंबई के वर्सोवा में उनका जो फिफ्थ, फिफ्थ फ्लोर पे जो एक फ्लैट था, उसकी बालकनी से गिरने से उनकी मौत हुई। लेकिन फिर इतने सवाल कैसे खड़े होते हैं? ये सवाल क्यों आते हैं कि ये सुसाइड था या ये मर्डर था या फिर ये एक्सीडेंटल डेथ थी, ये कोई एक एक्सीडेंट था जिसके चलते divya bharti की मौत हुई है। क्या थी मौत की असल वजह और क्या असल में हुआ था उस दिन divya bharti के साथ में, ये सब आज आपको बताने वाले हैं। ये जो बताया जाता है इस डेथ केस में कनेक्शन underworld का, underworld डॉन Dawood Ibrahim का, कि Dawood Ibrahim के संबंध थे divya bharti के जो पति हैं साजिद नाडियावाला, उनसे। तो क्या ये पूरा कुछ इस तरह का सिचुएशन बनी थी जिसके चलते divya bharti की यहाँ पे मौत हुई है? क्या उन्हें ऐसा कुछ पता था साजिद और दाऊद के कुछ रिलेशंस के बारे में? इन सारी चीज़ों को आज इन पर बात करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि असल में वजह क्या थी और क्या हुआ था divya bharti के साथ। शुरुआत करते हैं। मुंबई में 1974 में एक इंश्योरेंस ऑफिसर ओपी भारती और मीता भारती के यहाँ divya bharti का जन्म होता है 25 फरवरी 1974 को। बचपन से ही बताया जाता है कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत, मतलब अपनी खूबसूरती के लिए दूर दूर तक उनके चर्चे हुआ करते थे। लोग कहते थे कि ये जो बचपन में वो बारबी डॉल जैसी लगती थी, मतलब रियल में लगता नहीं था कि ये कोई बच्ची है, कोई डॉल जैसी वो लगती थी। इसके बाद स्कूल के दौरान, स्कूल जब उनका चल रहा था तो इस दौरान में लगातार उन्होंने शुरुआत में ही मॉडलिंग करना शुरू कर दिया, बहुत ही कम उम्र में, छोटी उम्र में। और ये बताया जाता है कि स्कूल भी बहुत कम जाती थी क्योंकि उनको हमेशा से ये था कि उन्हें एक्ट्रेस बनना है, इस लाइन में आना है। और साथ में ये लगातार यहाँ पे जो डांस था, डांस, सिंगिंग, क्लासिकल सिंगिंग और एक्टिंग, ये सब सीखती थी, तो इसकी वजह से स्कूल भी जाना कम होता था।
उनकी माँ भी यही चाहती थी कि वो फिल्म इंडस्ट्री में आए, फिल्मों में आए। करीबन 16 साल की उम्र थी, नाइन्थ क्लास में। 16 साल की उम्र में नाइन्थ क्लास के अंदर जब divya bharti थी तो एक वीडियो लाइब्रेरी के अंदर उस जगह गोविंदा के जो भाई थे कीर्ति कुमार, गोविंदा के भाई कीर्ति कुमार की नज़र पड़ती है एक दिन divya bharti के ऊपर। और इसके बाद इन्होंने यहीं पर फैसला ले लिया था कि इस लड़की को वो अपनी फिल्मों में लेंगे। मैं 16 साल की लड़की थी। बताया जाता था कि उस समय पे divya bharti, क्योंकि श्रीदेवी, श्रीदेवी का उस समय बहुत ज़्यादा क्रेज था बॉलीवुड के अंदर, तो बताते हैं कि divya bharti बिल्कुल श्रीदेवी जैसी लगती थी और हूबहू उनके जैसे नए नक्षत्र थे उनके। तो अब यहाँ पे गोविंदा के जो भाई थे कीर्ति कुमार, वो अपनी आने वाली जो फिल्म थी उनकी राधा का संगम, जिसमें वो गोविंदा के साथ में आ, ये जो divya bharti थी उनको कास्ट करना चाहते थे। तो लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि ये फिल्म के लिए ये लगातार उनसे बात करते हैं, divya bharti से, उनकी माँ से ही बात करते हैं, घर पे जाते हैं, लेकिन ये डील फिर हो नहीं पाती है। और ये डील हो नहीं पाई, इसके बाद में इंडस्ट्री में divya bharti की बातें होने लगी थी, क्योंकि खूबसूरती इस तरह की बताते हैं कि लगातार लोग उनकी बातें करते थे, लोग उन्हें मूवीज में लेना चाहते थे। लेकिन लगातार शुरुआत में करीबन 3 बार ऐसा हुआ कि divya bharti को बॉलीवुड में आते आते उनकी मूवी उनको कास्ट करते करते डायरेक्टर्स प्रोड्यूसर्स रह गए, वो उनको नहीं ले पाए। पहले कीर्ति कुमार, उसके बाद आते हैं बोनी कपूर। बोनी कपूर एक नया चेहरा ढूंढ रहे थे अपनी फिल्म प्रेम के लिए, उसके लिए वो चाहते थे, उनका इंटरेस्ट था कि वो दिव्या को कास्ट करें इसमें, लेकिन इसके बाद ये रोल भी नहीं मिलता है दिव्या को, ये रोल तब्बू को मिल जाता है उस टाइम पे। इसके बाद सुभाष घई आते हैं। सुभाष घई अपनी जो फिल्म थी उनकी सौदागर, उसके लिए वो चाहते थे कास्ट करना divya bharti को, लेकिन फिर वहां पे डील नहीं हो पाती और उसके बाद में ये रोल दिया जाता है मनीषा कोइराला को। तो ये सब चीजें लगातार में चलती हैं। अब 3 बार क्योंकि रिजेक्शन हो चुका था, तो दिव्या की जो माँ थी मीता, वो उन्हें एक वेकेशन के ऊपर ले जाती है। वेकेशन पर ये लोग जाते हैं कश्मीर, और जब ये लोग कश्मीर गए थे तो यहाँ से इनका जो वेकेशन था करीबन कुछ हफ्ते का था, लेकिन यहाँ से इन्हें आप अपना वेकेशन आधे में छोड़ के ही वापस आना पड़ता है, क्योंकि उस समय के वेल नोन, बहुत ही जाने माने साउथ के प्रोड्यूसर डी रामा नायडू, वो इनके घर पे मुंबई आने वाले थे इनको नरेशन देने के लिए divya bharti को। मतलब साउथ तक divya bharti की खूबसूरती के जो चर्चे थे वो फिल्म इंडस्ट्री में घूमने लगे थे। तो अब यहाँ पे डी रमा नायडू, साउथ के बहुत बड़े प्रोड्यूसर, ये यहाँ पे आते हैं, नरेशन देते हैं। और इसके बाद में क्योंकि दिव्या जो थी वो लगातार फिल्म करना चाहती थी, 16 साल की महज उम्र थी, और इसके साथ ही बॉलीवुड में क्योंकि बात नहीं बन रही थी तो साउथ से अपना करियर दिव्या ने शुरू किया। और इसके बाद यहाँ पे उनकी साउथ के सुपरस्टार के साथ में 1990 में, 1990 में पहली जो उनकी फिल्म आती है साउथ के सुपरस्टार वेंकटेश के साथ पहली फिल्म आई, इस फिल्म का नाम था बॉबली राजा।
ये तेलुगु फिल्म थी, बॉबली राजा आई यहाँ पे, और इसके बाद में ये फिल्म साउथ के अंदर बताते हैं अच्छी चली, ज़्यादा ब्लॉकबस्टर नहीं रही लेकिन अच्छी फिल्म चली। लेकिन इस फिल्म से ज़्यादा चले खूबसूरती के किस्से divya bharti के। इनके अब यहाँ पे किस्से जो थे वो चलते हैं। इसके बाद इन्होंने बैक टू बैक इन्हें साउथ के अंदर मूवीज मिलती गई। साउथ में मूवीज मिलने के बाद ही ये करीबन एक साल का जो दौर चला 1990 से 1991 में, यहाँ से अब Bollywood से ऑफर आना शुरू होते हैं। जब साउथ में लोगों ने इनका काम देखा, उसके बाद ये देखा कि बिल्कुल एक्टिंग बहुत अच्छी और श्रीदेवी जैसी लगती भी है, तो यहाँ से Bollywood से ऑफर आते हैं करीब दो साल बाद। दो साल बाद पहला ऑफर आया 1992 में Bollywood से। राजीव रा, जो राजीव राय हैं वो अपनी फिल्म विश्वात्मा के लिए कास्ट करना चाहते थे divya bharti को। इन लोगों की बात होती है, इसके बाद ये डील फाइनल होती है। और अब ये पहली फिल्म थी divya bharti की विश्वात्मा, सनी देओल के साथ, जो ये करने वाली थी। इस फिल्म के लिए जो बताते हैं कि साइनिंग अमाउंट राजीव राय ने divya bharti को पाँच सौ रुपये दिए थे, और पाँच सौ रुपये साइनिंग अमाउंट लेने के बाद में उन्नीस सौ बानवे में divya bharti बेहद ज़्यादा खुश थी, क्योंकि वो हमेशा चाहती थी Bollywood में काम करना। ये फिल्म रिलीज होती है विश्वात्मा, और ये फिल्म ज़्यादा चली नहीं। इसका बताते हैं कि ज़्यादा इसका खास कुछ ऐसा था नहीं कि ये हिट रही हो या सुपर हिट रही हो। ये बहुत ही नॉर्मल फिल्म थी, सनी देओल इसमें उनके अपोजिट में थे। लेकिन यहाँ पे इस फिल्म का एक गाना था जो आप लोगों ने आज तक आप लोग सुनते हैं, हम लोग सुनते हैं उस गाने को, और सुपर हिट ये गाना रहा है, सिर्फ देश में नहीं विदेशों में भी। ये गाना था सात समुंदर पार। इस गाने के अंदर जो एक्ट्रेस हैं वही divya bharti हैं। अब आप लोगों को जो लोग नहीं जानते होंगे, जिन लोगों को थोड़ा धुंधला धुंधला सा याद होगा, उन्हें अब वो इमेज क्लियर होगी, श्रीदेवी की तरह दिखने वाली एक चुलबुली सी एक्ट्रेस। सात समंदर पार वो गाना था, और ये गाना जैसे ही सुपरहिट होता है, यहाँ से दिव्या का जो क्रेज था वो पूरी फिल्म इंडस्ट्री में बढ़ने लगा, बहुत तेजी से आगे उठने लगा। बताया जाता है कि साल 1992 में वो लीडिंग एक्ट्रेस बन चुकी थी Bollywood की, महज 18 साल की उम्र में। और 18 साल की इस लड़की से जितनी Bollywood की एक्ट्रेस थी उस समय, यही बताते हैं कि बहुत ज़्यादा जेलेसी भी उन लोगों को रहती थी इनसे, क्योंकि बाकी सारी एक्ट्रेस से फिल्में ले लेकर 18 साल की इस लड़की को फिल्में दी जाती थी। अब यहाँ पे करीबन नाइन्टीज़ का ये जो पूरा टाइम था, 1992, 1993, इस टाइम पे इन दो सालों में ये बताते हैं कि divya bharti Bollywood की उस टाइम की हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस थी, सबसे ज़्यादा पैसे इनको मिलते थे फिल्मों के लिए। और इसके बाद में अब दिव्या की 1992 में एक सुपरहिट फिल्म आती है, एक पहली उनकी सुपरहिट फिल्म। ये फिल्म थी पहलाज निहलानी की, और इस फिल्म का नाम था शोला और शबनम। गोविंदा के साथ में ये फिल्म थी उनकी, divya bharti की। यहाँ पे अब होता क्या है, इस शूटिंग के दौरान, इस फिल्म की शोला और शबनम की शूटिंग चल रही थी मुंबई में, और यहाँ पे शूटिंग के दौरान एक बहुत बड़े डायरेक्टर प्रोड्यूसर, काफ़ी बड़ा नाम उस समय भी फिल्म, फिल्म इंडस्ट्री का, साजिद नाडियाडवाला, गोविंदा इनको साजिद नाडियाडवाला से मिलवाते हैं divya bharti को। अब जब ये दोनों यहाँ पे मिलते हैं तो इनकी दोस्ती बढ़ती है और दोस्ती होती है, इसके बाद में समय के साथ दिव्या और साजिद को प्यार हो जाता है। अब यहाँ पे दिव्या और साजिद को प्यार हुआ और इसके बाद में करीब 18 साल की उम्र जैसे ही divya bharti की हुई 1992 में, यहाँ पे इन्होंने अपनी माँ को भी बता दिया था कि वो साजिद के साथ में शादी करना चाहती है। माँ ने उस समय कहा कि ठीक है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इन्होंने माँ को बताया कि आप विटनेस बन जाना और साथ में आप आ भी जाना वहां पे। लेकिन यहाँ पे जो उनकी माँ थी उन्होंने कहा कि अपने पिता को पहले बताओ, अपने पापा को पहले बताओ, क्योंकि ये बताया जाता है कि उनके जो पिता थे divya bharti के, ओपी भारती, वो साजिद नाडियाडवाला से शादी के लिए शुरुआत में राजी नहीं थे दिव्या की, क्योंकि उनकी एक तो उम्र भी 18 साल थी, काफी कम उम्र थी। लेकिन इसके बाद में दिव्या कहती हैं कि मैं उनको नहीं बता रही हूँ और आप आ जाना। लेकिन यहाँ पे जो उनके पिता थे, उनकी माँ ने कहा कि अगर आप अपने पिता को नहीं बताएंगी तो हम भी यहाँ पे नहीं आ पाएंगे। और फिर दिव्या ने कहा कि ठीक है, अब आपके ऊपर है, आप अगर नहीं आना चाहते हैं तो आप मत आइएगा। और इसी के साथ में चुपचाप 10 मई 1992 को, करीबन अपने बर्थडे के, जब वो 18 साल की हुई थी उसके 3 महीने बाद 10 मई 1992 को दिव्या ने साजिद के साथ में शादी कर ली और अब दिव्या बन जाती हैं सना नाडियाडवाला। दोस्तों, अपनी कहानी में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप सिविल सर्विस एग्जामिनेशन यूपीएससी सीएससी की तैयारी कर रहे हैं और आपका सपना है इस एग्जाम को क्रैक करना, आईएएस बनना, तो यहाँ भारत का best affordable education platform StudyIQ आपके लिए लेकर आया एक programme P two I, prelims to interview इस प्रोग्राम का नाम है। और यहाँ पर आपको प्रीलिम्स से लेकर के इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। साथ ही यहाँ आपको दो बैचेस मिल जाते हैं, एक मॉर्निंग बैच है, एक इवनिंग बैच है। अपनी सहूलियत के हिसाब से आप उनमें से एक बैच चूज कर सकते हैं। इन बैचेस में आपको कई सारी सहूलियतें मिलती हैं, कई सारी चीज़ें मिलती हैं। जब आप ये बैच चूज करेंगे, जब आप ये कोर्स सेलेक्ट करेंगे, तो नीचे जो आपको कोड दिख रहा होगा वीजे लाइव, आप इस कोड को जब यहाँ पर लगाएंगे तो जो पैंसठ हज़ार का कोर्स है वो आपको तीस हज़ार रुपये मिल जाता है। आप यहाँ पे एक बहुत बड़ा डिस्काउंट तो लेंगे ही, लेकिन साथ ही साथ अपनी तैयारी जो है आपकी उसको बहुत ज़्यादा मजबूत बनाएंगे। तो जल्दी से जल्दी इस कोर्स को लीजिए, अपना बैच, बैच जो है आपका वो सिलेक्ट करिए, इस कोड को लगाइए और अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। धन्यवाद। तो वापस से चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। अब यहाँ पे चुपचाप जो शादी कर ली थी सीक्रेट तरीके से दिव्या और साजिद ने, यहाँ पे इसके बाद अब ये लोग अपने घर वालों को भी शादी के बारे में नहीं बताते, इंडस्ट्री में भी नहीं बताया जाता है, क्योंकि बताते हैं कि उस टाइम पे अगर ये बता दिया जाए कि शादी हो गई है तो मूवीज मिलना कम हो जाती थी। तो कई दिनों तक यहाँ पे, महीनों तक अपनी शादी के बारे में नहीं बताया, अपने घर वालों तक को नहीं बताया। लेकिन करीबन 4 महीने बाद दिवाली पर साजिद दिव्या के घर जाते हैं, उनके पिताजी से मिलते हैं, उनके पिताजी को बताते हैं कि इन लोगों ने शादी कर ली है। और इसके बाद बताया जाता है कि उनके पिता भी मान गए थे, उनके वर्ड्स थे, उन्होंने कहा था कि अब जो हो गया वो हो गया, ठीक है। और इसके बाद में ये लोग, पूरा जो परिवार था वो हंसी खुशी रहना शुरू करता है। साजिद ने इस समय दिव्या के लिए मुंबई के अंधेरी वेस्ट में जो वर्सोवा है, वर्सोवा में तुलसी अपार्टमेंट के 5th फ्लोर पर एक फ्लैट खरीदा था। खरीदा नहीं, वो रेंट पर उन्होंने लिया था एक्चुअली यहाँ पे। और ये जो फ्लैट था इसमें दिव्या अपनी मेड के साथ में रहती थी। उनकी मेड थी अमृता।
अमृता कुमारी, ये जो मेड थी दिव्या की, ये इनके बचपन से ही इनके साथ में थी। ऐसा बताया जाता है कि जब से उनके घर में, जब से दिव्या को जन, का जन्म हुआ था, तब से ये मेड उनके साथ में रहती थी। इस बीच दिव्या क्योंकि अब बहुत बड़ी एक्ट्रेस बन चुकी थी, सुपरस्टार थी एक तरह से, और साउथ में भी वो फिल्में कर रही थी, साथ ही साथ Bollywood की ये फिल्में उनको मिल रही थी। यहाँ पे उनका बाहर जाना बहुत ज़्यादा होता था इस समय, साउथ की फिल्में कर रही थी तो बाहर भी लगातार जाना होता था मुंबई से। लेकिन अब ये वो दौर आ गया था अचानक से कि जब दिव्या थोड़ी सी एग्रेसिव होने लगी थी। ऐसा बताया जाता है कि ये जो राधा का संगम जो मूवी थी, ये रिलीज होती है 1992 में, और इसी के साथ ही दिव्या का जो रोल था, जो पहले दिव्या को मिलने वाला था लेकिन वो डील नहीं हो पाई, ये रोल उसका जूही चावला को मिला था। ये जो मूवी थी इसके बाद में ऐसा बताते हैं कि इस पीरियड में दिव्या थोड़ी एग्रेसिव होने लगी थी और जल्दी अपसेट भी हो जाती हैं, जल्दी उनको कोई चीज़ बुरी भी लग जाती थी। कुछ ही महीने पहले बताया जाता है 1993 में, करीबन जनवरी फरवरी में ही 1993 में वो एक बार अमेरिका गई थी और अमेरिका में वहां पे उन्हें किसी बात से वो अपसेट हो जाती हैं, उसके बाद खुद ही को हर्ट कर लेती हैं, खुद ही को सिगरेट जो थी, सिगरेट से उन्होंने खुद को जला लिया था। तो ये इस तरह का उनका बिहेवियर थोड़ा-थोड़ा इस तरह का होने लगा था और इसी के चलते करीबन अप्रैल आता है 1993 और उसके बाद वो दिन आता है 5 अप्रैल 1993 का। अब इस दिन क्या हुआ था ये आप पूरा सुनिए। कुछ ही घंटे पहले 5 अप्रैल 1993 को करीब शाम का वक्त था, कुछ ही घंटे पहले दिव्या जो थी वो बांद्रा वेस्ट में नेपच्यून अपार्टमेंट के अंदर एक फोर बी एच के फ्लैट की डील करके आई थी। मतलब ब्रोकर के साथ वो वहां पे गई थी, उन्होंने पूरा डील उसकी फाइनलाइज की थी, अपना खुद का फ्लैट, क्योंकि पैसा बहुत ज्यादा कमा रही थी इस समय पे, उनके पास फिल्में आ रही थी। मुंबई के अंदर महज 19 साल की उम्र में फोर बी एच के अपना खुद का बांद्रा वेस्ट में नेपच्यून अपार्टमेंट के अंदर उन्होंने एक फ्लैट खरीद लिया था, फाइनल कर दी थी उसकी डील। इसके बाद वो बहुत ज़्यादा खुश थी क्योंकि खुद का फ्लैट खरीदा, तो अब उन्होंने अपने भाई कुणाल को बताया, उसके बाद में अपनी फ्रेंड को बताया, नीता लुल्ला जो कॉस्ट्यूम डिजाइनर थी, उनकी फ्रेंड थी, लगातार जितनी उन्होंने फिल्म की ज़्यादातर कॉस्ट्यूम डिजाइन divya bharti की नीता लुल्ला ने की है, इनको बताया। और यहाँ पे ये बताया जाता है कि कुछ ही दिन पहले, क्योंकि वो चेन्नई से वापस आई थी और 5 तारीख की उसी दिन की रात को उन्हें हैदराबाद निकलना था, लेकिन ये जो प्लान था हैदराबाद निकलने का उसको उन्होंने पोस्टपोन कर दिया था क्योंकि ये फ्लैट वगैरह उन्हें देखने जाना था, उसके बाद उनका ज़्यादा मन भी नहीं था हैदराबाद जाने का। तो ये बताया जाता है कि यहाँ पे जब उन्होंने फ्लैट फाइनल किया, इसके बाद में अगले दिन उनको 6 तारीख को अब निकलना था हैदराबाद के लिए। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया कि अगले दिन क्योंकि हैदराबाद निकलना था तो उस दिन छोटी सी एक पार्टी की अपने घर पे, अपनी जो कॉस्ट्यूम डिजाइनर थी नीता लुल्ला उनको बुलाया, उनके पति को बुलाया श्याम लुल्ला, श्याम लुल्ला को, जो साइकाइट्रिस्ट थे, डॉक्टर थे।
इसके बाद में बताते हैं कि उनका भाई भी उस समय वहां पे था, उनके भाई को भी उसने उन्होंने बुलाया हुआ था, कुणाल को भी। और ये बताते हैं कि ये एक पार्टी करने वाली थी यहाँ पे, क्योंकि कुछ दिन बाद ही इस पार्टी में जो नीता लुल्ला आई थी उनके साथ divya bharti को डिस्कशन भी करना था इस बारे में, जो उनकी अगली फिल्म आने वाली थी उसके कॉस्ट्यूम्स के बारे में। साजिद नाडियाडवाला की जो फिल्म थी आंदोलन, उसकी मॉरिशस में शूटिंग थी और उसके लिए लॉन्ग आउटडोर शूट पे ये जाने वाले थे, तो इसके लिए जो इसके कॉस्ट्यूम थे उसके बारे में बात करनी थी, तो नीता लुल्ला को इसलिए बुलाया था। अब यहाँ पे ये लोग जो नीता लुल्ला और श्याम लुल्ला थे, करीबन रात के 10 बजे करीब इनके घर पे पहुंचते हैं। 10 बजे करीब ये लोग यहाँ पे इनके घर पे आते हैं और इसके बाद सीन कुछ इस तरह का था कि टीवी ऑन था, लगातार टीवी पे कुछ ना कुछ चल रहा था, वीडियो प्लेयर पे कुछ ना कुछ चल रहा था। इसके बाद में दिव्या जो थी उन्होंने सेंटर टेबल पे दो शराब की बोतलें, जो बोतल थी वो रखी। एक उनमें से जो मॉरिशन रम थी वो थी और एक जो थी ब्लैक लेबल विस्की की बोतल थी। बताया जाता है पहले इन लोगों ने विस्की की बोतल खोली है, इसके बाद में विस्की ये लोग पीना चालू करते हैं, वहाँ पे बातचीत चल रही थी लगातार, टीवी पे गाने चल रहे थे, देखी जा रही थी कुछ चीज़ें। और जो उनकी मेड थी अमृता, वो इस समय चिप्स वगैरह और बाकी चीज़ें बनाने के लिए किचन में चली जाती हैं। इस समय इस घर के अंदर, इस फ्लैट के अंदर चार लोग थे, खुद divya bharti, नीता लुल्ला, डॉक्टर श्याम लुल्ला और जो उनकी मेड थी अमृता। करीबन साढ़े ग्यारह बजे तक ये लोग शराब पीते हैं। साढ़े ग्यारह बजे तक इन लोगों की पार्टी इस तरह की चलती है, शराब पीते हैं, बातें चलती हैं। इसके बाद दिव्या उठकर उस हॉल से, ड्राइंग रूम से अपनी बालकनी की तरफ जाती हैं। अब जो इनकी बालकनी थी वहां से जो किचन थी उसका कनेक्शन था, तो वहां पे वो दिखता था किचन और बालकनी में अगर कोई किचन में है तो बालकनी में खड़े हुए इंसान से बातचीत कर सकता है। थोड़ी दूरी थी लेकिन बातचीत उन दोनों की हो सकती है। हॉल वाला जो इंसान है वो इसमें पूरी तरह से कट हो जाता है इन लोगों से। तो अब यहाँ पे ये अपनी मॉरिशन रम पी रही थी इस समय divya bharti. बताया जाता है कि पहले ये जो विस्की इन लोगों ने पी, इसके बाद मॉरिशन रम पी। तो यहाँ पे वो अपनी मेड से अमृता से बात करते हुए बालकनी की तरफ जाती हैं और यहाँ पे जो श्याम लुल्ला और नीता लुल्ला थे वो बताया जाता है कि टीवी पे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो प्लेयर पे देख रहे थे, तो इन दोनों की जो बातचीत थी उससे टोटली कट ऑफ थे वो, मतलब इनकी बातचीत में उनका कोई लेना देना नहीं था, वो इन्वॉल्व उसमें नहीं थे। ऐसा बताते हैं कि सडनली जब दिव्या उस बालकनी के पास में गई हैं, उनके हाथ में मॉरिशन रम का ग्लास था, अपनी मेड से अमृता से कुछ बातचीत कर रही थी और तेज आवाज में बोलना पड़ रहा था क्योंकि किचन में अमृता थी और ये बालकनी में थी। बताया जाता है कि अचानक से divya bharti का बैलेंस बिगड़ता है और वो जो बालकनी थी, जो उस पूरे अपार्टमेंट में, तुलसी अपार्टमेंट जो था वहां पे वो अकेली बालकनी थी जिसमें ग्रिल नहीं लगी हुई थी। बाकी सारी खिड़कियों में, बाकी सारी बालकनी में ग्रिलिंग थी, लेकिन ये अकेली ऐसी बालकनी थी जिसमें ग्रिल नहीं लगा था। तो ये बताया जाता है कि अचानक से दिव्या का बैलेंस बिगड़ता है और इसके बाद ये सीधा बालकनी से नीचे गिर जाती है।
जैसे ये नीचे गिरती हैं एक बहुत जोर की आवाज आई और इसके बाद अमृता ने क्योंकि देख लिया था तो अमृता अचानक से बहुत तेज चिल्लाती है और नीता लूला, श्याम लूला और अमृता बहुत तेज जल्दी से भाग के नीचे जाते हैं। नीचे भाग के गए, ये आलम था वहां पे कि दिव्या जो थी उसकी बॉडी जो थी वो मूव नहीं कर रही थी divya bharti की, लेकिन उनकी सांसें चल रही थी। इसी के साथ जल्दी से जल्दी उन्हें आर एन कूपर हॉस्पिटल में ले जाया जाता है। कूपर हॉस्पिटल में ले जाया गया। श्याम लूला, नीता लूला ने उनके माता पिता को इन्फॉर्म किया, भाई को इन्फॉर्म किया, क्योंकि भाई का बताया जाता है कि पहले वो वहां पे थे, लेकिन उसके पहले जब ये गिरी है उसके कुछ देर पहले वो चले गए थे वहां से। इसके बाद करीबन रात के डेढ़ बजे साजिद नाडियाडवाला को बताया जाता है। कैजुअलिटी जो कैजुअलिटी वार्ड था उसमें अब इनकी बॉडी रखी हुई थी, क्योंकि जब यहाँ पे ये लोग पहुंचते हैं इनकी बॉडी को लेके हॉस्पिटल में, तो कूपर हॉस्पिटल ने उन्हें डेड ऑन अराइवल घोषित कर दिया था कि इनकी मौत हो चुकी है। यहाँ पे अब जैसे ही साजिद नाडियाडवाला पहुंचते हैं करीबन डेढ़ बजे के आसपास, बताया जाता है कैजुअलिटी वार्ड में उनकी बॉडी को देख के वो अचानक से बेहोश हो गए। अगले दिन सुबह, क्योंकि इतना ज़्यादा कोई सोशल मीडिया इस तरह का कुछ माध्यम था नहीं मीडिया का, अगले दिन सुबह पूरी फिल्म इंडस्ट्री को पता चलता है, कई सारे लोग यहाँ पे आने लगे। पुलिस ने पोस्टमार्टम किया और पोस्टमार्टम में ये बताया कि जो चोट है वो इंटरनल चोट हुई है, इंटरनल ब्लीडिंग हुई है अचानक से उनके, उनकी जो थाई है उसकी हड्डी भी बहुत बुरी तरह टूट चुकी है, ब्लीडिंग हुई है और इसके बाद उनकी मौत हो गई है। सात अप्रैल को ये जो बॉडी थी वो घर वालों को दी जाती है करीबन एक दिन बाद, और इसके बाद में विले पार्ले में जो क्रेमेटोरियम है वहां पे इनका अंतिम संस्कार हो जाता है। कूपर हॉस्पिटल के उस समय जो मेडिकल चीफ मेडिकल ऑफिसर थे डॉक्टर त्रिपाठी, उन्होंने पूरा जो डेथ सर्टिफिकेट था उस पर साइन किया। और ऐसा था, ये हो रहा था पूरा इस तरह से फ्लो में चल रही थी चीजें कि यहाँ पे मौत हुई है, एक्सीडेंटली मौत हो गई है जो पुलिस ने बताया है, ब्लीडिंग हुई है अचानक से नीचे गिरने से, इसकी वजह से मौत हुई है। लेकिन अब जब यहाँ पे ये सब चीजें हो जाती हैं, डेथ सर्टिफिकेट पे भी साइन हो जाता है, इसके बाद बड़े सवाल उठने लगे और बहुत सारे सवाल ऐसे उठने लगे कि क्या ये सुसाइड था, क्या दिव्या किसी बात से परेशान थी, डिप्रेशन में थी, क्या उन्होंने खुद से छलांग लगाई है नीचे, या फिर ये मर्डर था, क्या underworld का इसमें हाथ था, क्या बॉलीवुड के जो बड़े लोग थे, बड़ी एक्ट्रेस थी, उन लोगों ने ये पूरी साजिश रचवाई है दिव्या को उम्र खत्म करवाने की, या फिर ये एक एक्सीडेंटल डेथ थी कि उनका पांव फिसला और वो बैलेंस बिगड़ा, नीचे गिर गए। ये बहुत सारे सवाल यहाँ पे अब उठने लगे थे। अब इस केस की इन्वेस्टिगेशन होना शुरू होती है। वर्सोवा पुलिस स्टेशन के जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर थे इस केस के लिए, उनका नाम था इंस्पेक्टर जे जाधव। जे जाधव यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन अपनी शुरू करते हैं। वर्सोवा पुलिस स्टेशन में पूरा मामला चल रहा था, लोगों से पूछताछ की गई। इस बीच में इस बीच में साजिद नाडियाडवाला को बुलाया गया, उनसे पूछताछ की गई जो पति थे divya bharti के। उसके उनकी मद, जो माँ थी मीता भारती, उनको बुलाया गया, उनसे पूछताछ की गई। साथ में उनके जो भाई थे कुणाल, उनको बुलाया गया। ये तीनों ही वो लोग थे जो वहां पे उस दिन उस फ्लैट के अंदर प्रेजेंट नहीं थे। इनसे भी पूछताछ करना जरूरी था, इन लोगों से पूछताछ की गई। साथ में नीता लूला और श्याम लूला से पूछताछ की गई।
इस बीच में कई सारे दावे सामने निकल कर आने लगे, कई सारी ऐसी मर्डर थ्योरीज, Conspiracy Theories ऐसी सामने निकल के आती हैं, जिसमें से कुछ थ्योरीज इस तरह की थी कि एक थ्योरी बताई जाती है कि दिव्या जो थी, जब वो हैदराबाद से वापस आई थी तो हैदराबाद में जब वो थी तो वहाँ पे उनका एक जो दोस्त था उसके साथ में उन्होंने पार्टी की थी और बहुत ज़्यादा शराब वो पी चुकी थी उस समय पे, और शराब के नशे की हालत में ही वो मुंबई वापस लौटी थी। जब वो यहाँ पे मुंबई वापस लौटी तो साजिद से उनकी लड़ाई हो गई थी, साजिद नाडियावाला से, इसी फ्लैट के अंदर। और बताते हैं कि इसके बाद साजिद जो थे वो फ्लैट से चले जाते हैं, और यहाँ पे जब वो फ्लैट से चले जाते हैं तो यहाँ पे दिव्या ने ये कहा था उनसे कि अगर दस मिनट के अंदर आप वापस नहीं आए तो यहाँ पे मुझे आखिरी बार आप देखेंगे। और इसके बाद में हुआ वही, ये बताया जाता है जो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग कि इसके बाद में साजिद यहाँ पे वापस लौट के नहीं आया और फिर दिव्या की मौत की खबर आती है। एक दोस्त ने दिव्या के, जिन्होंने अनऑफिशियली उस समय बताया था, करीबी दोस्त थे, उन्होंने ये बताया था कि दिव्या जो थी वो साजिद के साथ में उनकी बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगी थी, जिसकी वजह से वो डिप्रेशन में रहती थी। और डिप्रेशन में जब वो रहती थी तो यहाँ पे उन्होंने इसके चलते सुसाइड किया है, ये वो गिरी हैं उसकी वजह से। लेकिन यहाँ पे पिता का कहना था इस बयान के ऊपर कि यहाँ पे ऐसा कोई डिप्रेशन दिव्या को नहीं था। उन्होंने बयान भी दिया था कि वो ऐसी लड़की थी जो आपको दूसरे को परेशान कर दे, वो खुद परेशान होने वालों में से नहीं थी, तो वो डिप्रेशन वाली लड़की नहीं थी। इस केस में एक चीज सामने लेकिन आती है कि जिस बालकनी से दिव्या नीचे गिरी थी, आमतौर पर हर रोज उस बालकनी के नीचे बहुत सारी कारें खड़ी रहती थी, कार पार्किंग थी, लेकिन जिस दिन ये गिरी है नीचे उस दिन कोई भी कार वहां पे खड़ी नहीं थी, जिसकी वजह से ये सीधा कंक्रीट की जो जमीन थी उसके ऊपर गिरी और उनकी मौत हो गई है। तो एक ये यहाँ पे चीज बड़ी सामने आती है, जो बाद में बहुत सवाल भी इसके ऊपर उठे थे कि वहां पे कोई कार उस दिन क्यों नहीं खड़ी थी, ऐसा कैसे इत्तेफाक हो सकता है कि रोज वहां पे कारें थी और उस दिन कार नहीं थी। इसके बाद एक थ्योरी ये बताई जाती है कि उनकी जो माँ थी उनके साथ में दिव्या के संबंध ठीक नहीं थे, और ये बताया जाता है कि कूपर हॉस्पिटल में जब उनकी माँ, उनके पिता और उनके भाई जो थे दिव्या के, जब ये खबर मिली है उनकी मौत की तो वो लोग जल्दी आ गए थे कूपर हॉस्पिटल में, लेकिन जो उनकी माँ थी उनका बताया जाता है कि वो कुछ देर बाद आई थी वहाँ पे, कुछ देर बाद पहुंची थी। और जब वो पहुंची थी तो ये जो उनके भाई और पिता थे उन्होंने दिव्या की माँ के ऊपर ये बोलना शुरू कर दिया था, उनको जिम्मेदार बताना शुरू कर दिया था कि तुम्हारी वजह से ये हुआ है। तो ये भी चीज़ यहाँ पे सामने आती है। अब ये ऐसा क्यों था ये आज तक सामने नहीं आ पाया है। क्या ये उनकी कुछ फैमिली के अंदर डिस्टर्बेंस चल रहा था, क्या उनकी माँ के साथ में उनके संबंध ठीक नहीं चल रहे थे? इसमें एक चीज़ बहुत ही संदिग्ध, बहुत ही सस्पिशियस हुई थी, वो ये थी कि जो उनकी मेड थी अमृता, दिव्या की, जो उनके घर में बचपन से उनके साथ में रह रही थी, बहुत ज़्यादा क्लोज थी दिव्या से, अपनी बच्ची की तरह उनको रखती थी।
वो इसके बाद इनकी मौत के बाद सदमे में चली गई थी। ऐसा बताया जाता है कि वो सदमे में चली गई थी और एक महीने के अंदर ही करीबन 25-30 दिनों के अंदर उनकी हार्ट अटैक से मौत हो गई अमृता की, जो उनकी मेड थी दिव्या की। ये यहाँ पे सामने आता है। और ये भी बताया जाता है कि पुलिस ने जो बयान था, इन्वेस्टिगेशन थी, उसमें बहुत ज़्यादा डिले किया, बहुत ज़्यादा देरी लगाई है और अमृता के जो बयान थे वो रिकॉर्ड नहीं हो पाए थे, ऐसा बताया जाता है। उसके पहले उनकी मौत हो गई थी हार्ट अटैक से। लेकिन यहाँ पे इस तरह की चीज़ सामने आती है कि अमृता ने बताया था बाद में, जब दिव्या की मौत हुई थी उसके कुछ दिन बाद, <clears throat> कि वो जो बिल्डिंग थी, उस बिल्डिंग की जो फ्लैट थे उसके सारी खिड़कियों पर ऑटो स्टॉपर लगे होते थे और ये, ये जो खिड़की थी, ये जो बालकनी थी, यहाँ पे भी ऑटो स्टॉपर लगा हुआ था उस खिड़की पे जहाँ पे दिव्या जहाँ से गिरी हैं। लेकिन जब इन्वेस्टिगेशन बाद में हुई थी, जब देखा गया था यहाँ पे जाके, तो वो ऑटो स्टॉपर वहां से गायब था, उस जगह से, उस बालकनी से। ये एक चीज़ बड़ी यहाँ पे सामने आई थी कि एक तो पहली चीज़ कि अमृता की सडनली मौत हो जाती है एक महीने के अंदर ही, बताया जाता है हार्ट अटैक से मौत हुई है, और उसके बाद में जो ऑटो स्टॉपर था वो गायब था। तो ये बड़ी सारी ऐसी थ्योरीज हैं जो जिनके अगर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो तो चीज़ें सामने आ सकती हैं अभी भी। एक थ्योरी इसमें ये आती है underworld का कनेक्शन जिसमें बताया जाता है। divya bharti का जब भी नाम आता है, आप अगर देखें तो आप अगर किसी से ही पूछेंगे, अपने घर में ही पूछेंगे, तो लोग अक्सर ये बताएंगे कि इसमें underworld डॉन Dawood Ibrahim का हाथ था, underworld डॉन Dawood Ibrahim ने divya bharti को मरवाया है, मर्डर कराया है। यहाँ पे पुलिस ने भी underworld के उस समय, क्योंकि जो रिश्ते थे Bollywood के साथ में वो इस तरह के थे कि ये कोई किसी से बात छुपी नहीं है कि Bollywood की हस्तियां जो थी उस समय, क्योंकि दाऊद दुबई में रहता था, तो दुबई में उसकी कई सारी ऐसी पार्टियों में जाना इन लोगों का होता रहता था और Bollywood के कई बड़े-बड़े स्टार दुबई में underworld डॉन डी कंपनी के ओनर, डी कंपनी के मालिक Dawood Ibrahim की पार्टी में होके आने के बाद मुंबई में अपनी बहुत ज़्यादा अपने सर्कल में एक तरह से धौंस दिखाते थे, एक तरह से अपना बताते थे कि हम भाई की पार्टी में से होके आए। तो ये बातें किसी छुपी नहीं है कि ये लोग वहाँ पे जाते थे, Bollywood के बड़े-बड़े उस समय के स्टार, और वहाँ पे नाच गाना होता था, वहाँ पे पार्टी होती थी, आते थे। लेकिन यहाँ पे इस केस में, divya bharti death केस में, साजिद नाडियाडवाला जो उनके पति थे, बताया जाता है कि उनके साथ में दिव्या को और साजिद के जो रिलेशन थे वो खराब होने लगे थे, क्योंकि ऐसा बताया जाता है कि साजिद का Dawood Ibrahim के साथ में जो कनेक्शन था, जो उनकी बातचीत थी Dawood Ibrahim के साथ में, वो दिव्या को पसंद नहीं थी। और इस, इस वजह से इन दोनों के जो रिलेशन थे वो खराब होने लगे थे, इनकी लड़ाइयाँ होने लगी थी। बताते हैं कि पुलिस ने भी इन्वेस्टिगेशन के दौरान साजिद नाडियाडवाला को जब ग्रिलिंग की है, जब उनसे इन्वेस्टिगेशन की है, तो इसमें पुलिस ने यह भी पूछा था साजिद से कि जो म्यूजिक बैश अभी हाल ही में दुबई के अंदर Dawood Ibrahim ने दिया था, जो एक पार्टी दी थी म्यूजिकल बैश, उसमें आपका जाना हुआ था, ये साजिद से पूछा जाता है यहाँ पे। साथ ही ये बताया जाता है कि साजिद ने पिछले कुछ ही समय में उस दौरान 3 बार उन्होंने ट्रिप लगाई थी, 3 बार वो ट्रिप्स पर गए थे दुबई। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे सामने आई थी। इसकी वजह से यहाँ पे एक जो underworld का एंगल था वो सामने आया कि क्या ऐसा कुछ था कि साजिद और Dawood Ibrahim के बीच की कुछ ऐसी बात थी जो दिव्या को पता थी, इसकी वजह से Dawood Ibrahim ने दिव्या को मरवाया। लेकिन ये सब Conspiracy Theories हैं अभी तक, क्योंकि इन पे प्रॉपर कभी इन्वेस्टिगेशन नहीं हो पाई। आप ये देखिए कि कोई भी ठोस सबूत कभी सामने नहीं आया। करीबन 4 साल तक ऐसा बताया जाता है कि इन्वेस्टिगेशन चली है उस समय पे, 1993 से जब ये केस हुआ है, 1993 से 1997 तक ये इन्वेस्टिगेशन चली है, इस तरह की बातें सामने आती हैं। लेकिन फाइनली हर बार शुरुआत से लेके एंड तक यहाँ पे पुलिस के द्वारा यही बताया गया कि एक क्लियर कट एक्सीडेंटल डेथ है, ये क्लियर एक्सीडेंटल डेथ है, ये उनका बैलेंस बिगड़ा है, वो नीचे गिर के उन्हें उनकी मौत हो गई इंटरनल ब्लीडिंग से। बाद में ये जो पूरा केस था जब ये बढ़ने लगा, इसके ऊपर बहुत सारे रूमर्स इस तरह के फैलने लगे, तो इनके जो पिता थे ओपी भारती, divya bharti के, उन्होंने सामने आके एक बड़ा स्टेटमेंट दिया था। उन्होंने ये कहा था कि ये जो सवाल है कि सुसाइड था या मर्डर था, ये उठना ही नहीं चाहिए, ये सवाल उठता ही नहीं है, क्योंकि उसने ड्रिंक की हुई थी और उसने ड्रिंक भले ही की हो, लेकिन एक घंटे के अंदर करीबन जब ये लोग बैठे हैं ड्रिंक करने के लिए, उसके बाद 11:30 तक ये इन लोगों ने ड्रिंक की है, एक घंटे के अंदर कोई कितनी ही ड्रिंक कर लेगा। वो डिप्रेस नहीं थी, वो डिप्रेस, वो डिप्रेशन में नहीं थी, ये भी उन्होंने कहा। उन्होंने कहा कि ये एक एक्सीडेंट है जो हो गया है, उसका बैलेंस बिगड़ा, वो वहां पे खड़ी थी, उसका बैलेंस बिगड़ा, नीचे गिरी और ये एक्सीडेंट हुआ और उसकी मौत हो गई दिव्या की। इन्होंने सामने आके जो सारे रूमर्स थे इनको हटा दिया था और ये जो केस था वो इसके बाद में हमेशा के लिए इसी तरह से बंद होकर अभी तक रह गया है। ये वो केस है जिसमें अगर आप देखें तो इसके बाद बॉलीवुड में कई सारे ऐसे केस हुए हैं जिनकी इन्वेस्टिगेशन कभी हो नहीं पाई। जिया खान का आप केस ले लीजिए, जिया खान का जो सुसाइड बताया जाता है उसका आप केस ले लीजिए, आप सुशांत सिंह राजपूत का बहुत बड़ा, सबसे बड़ा केस ले लीजिए अभी हाल ही में बॉलीवुड का। इनमें कभी भी पुलिस की उस तरह की इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई जो जनता को सामने, जब जनता ने सवाल खड़े करना शुरू किए तो उसके विपरीत जाके पुलिस ने हमेशा ही जो इन्वेस्टिगेशन में जो निकल के आया वो कुछ ऐसा आया है जो इस पर कभी किसी को भरोसा नहीं हुआ। और सेम ऐसा divya bharti के केस में था, जब ये इन्वेस्टिगेशन में निकल के आया कि ये एक्सीडेंटल डेथ थी, उनका बैलेंस बिगड़ा हुआ, वो गिर के मौत हो गई उनकी, इस पर कभी किसी ने भरोसा नहीं किया। हमेशा इस पे उंगलियां उठती रही, सवाल उठते रहे कि क्या ये कोई बॉलीवुड की कॉन्स्पिरेसी थी, क्या ये बॉलीवुड ने, क्योंकि तेजी से बढ़ती हुई एक्ट्रेस थी। आप ये देखिए सुशांत सिंह राजपूत और divya bharti में दोनों में सिमिलैरिटी है, दोनों अपने करियर के पीक पर थे, दोनों को शानदार मूवीज मिल रही थी, सुपरस्टार बन चुके थे, हाईएस्ट पेड एक्टर्स थे बॉलीवुड के। divya bharti भी हाईएस्ट पेड, पेड थी यहाँ पे, सुशांत सिंह राजपूत का भी हाईएस्ट पेड में नाम आता था।
नया खुद का घर खरीदा था। सुशांत सिंह राजपूत ने भी अपना खुद का बड़ा घर, जो उनका रेंट वो इतना ज़्यादा देते थे करीबन, जो हमने आपको अपने वीडियो में सुशांत सिंह राजपूत की जो murder mystery है, जो डेथ मिस्ट्री है, उसकी वीडियो में बताया, वो यहाँ पे अपने सेल्फ मेड लोग थे ये दोनों, और इन दोनों की इनके पीक टाइम पर डेथ हो जाती है और उस वो डेथ जो थी वो मिस्ट्री बन जाती है। उसके बारे में कई सारी थ्योरी सामने आ जाती हैं, लोग उस पर सवाल खड़े करने करने लगते हैं। तो क्या divya bharti के केस में भी इस तरह की चीज़ थी कि underworld डॉन Dawood Ibrahim का हाथ था? क्या इस तरह की चीज़ सामने आई या इस तरह की चीज़ कुछ हुई थी कि बड़े-बड़े जो सेलिब्रिटीज़ हैं, जो बड़ी-बड़ी उस समय की एक्ट्रेस थी, हीरोइंस थी, उन लोगों की साजिश के चलते divya bharti की यहाँ पे मौत हुई थी? क्योंकि ये बात किसी से छुपी नहीं है कि divya bharti उस समय पे इस तरह की एक्ट्रेस हो गई थी कि बाकी फिल्म एक्ट्रेस से, अदाकाराओं से फिल्में ले लेकर divya bharti को दी जाती थी और उनके पास में बहुत ज़्यादा वो लगातार उस समय काम कर रही थी और बहुत ज़्यादा पैसा कमा रही थी। तो ये जिस तरह की कॉन्स्पिरेसी, ये जिस तरह की मिस्ट्री बन चुकी है, ये प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन मांगती है। ऐसे केसेस में आज भी अगर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो जाए तो ये चीज़ें साफ हो जाएं कि किस तरह से कौन-कौन इन इसमें शामिल था। तो ये था पूरा divya bharti death केस जो एक मिस्ट्री बन के रह गया है। आपको आज हमने पूरा ये जो केस बताया है, इसमें कई सारी ऐसी चीज़ें थी जो थ्योरी सामने निकल कर आती हैं, वो सारी आपके सामने रख दी हैं। आप बताइएगा कि आखिर ये था क्या असल में, क्या divya bharti को मारा गया था, क्या उन्होंने सुसाइड किया था, या फिर ये कोई एक्सीडेंटल डेथ थी जैसा बताया गया है। तो कमेंट सेक्शन में अपने जवाब दीजिएगा। आगे हम और भी ऐसे एपिसोड्स आपके लेकर आते रहेंगे, आप भी अपने एपिसोड में बता सकते हैं। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।